सो नाव एरेडा लिमिटेट अब देखें 148 रुपए 85 पैसे का प्राइस आ चुका है जैसे कि अपनी बात हुई थी 150 तक जाने की बजट से पहले ही ये आपको पॉसिबल होते में दिखा हैं अब देखें Q3 के नमबर्स आगे Q3 के नमबर्स जो हैं वो बहुत ही अच्छे है लेकिन एक जग़ट disappointment है बाकी जग़ए अगर आप देखेंगे तो wonderful नमबर्स आपको देखने को मिलने हैं जो कि आपको जान लेना भी काफी जरूरी है कि चल क्या रहा है एडा के अंदर उसके बाद अगर आप देखेंगे तो target क्या निकल के आएंगे उस पर बात करेंगे तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो total income की अगर आप बात करेंगे रिजल्ट आपके पास आ चुका होगा आपने देख भी लिया होगा बट इसको यहाँ पर बात करना जरूरी है तो 1253 करोड का यहाँ पर total income निकल कर आई है जो कि quarter to quarter year on year basis पर दोनों ही यहाँ पर जो टेक्स को कट करने के बाद अगर आपको जो profit बसता है तो profit बहुत ही अच्छा शांदार है जो कि 335.3 करोड रुपय का profit निकलता है यह quarter to quarter basis पर देखें तो 284.73 करोड से जंप है और year on year basis पर अगर आप देखें तो 200 करोड से बढ़कर 335 करोड पर यहाँ पर आया है तो market मे बहुत ही बढ़िया movement यहाँ पर जो है मिली रहा है एडा के अंदर 77 Q3 का यहाँ पर action भी आपको देखने को मिला अब यहाँ पर budget की तहियारी कर लीजे और speedya में दसमें point को अगर आप देखेंगे तो कोई भी default यहाँ पर नहीं हुआ है यहाँ पर यह ध्यां रखेंगा को gross NPA और net NPA जो कि हमें यहाँ पर देखना होगा तो net NPA year on year basis पर 2.03% से गिर कर 1.52% है यहाँ पर रहे गया है और यहाँ पर gross NPA जो है वो 4.24% से घटकर 2.90% कर रहे गया है तो यह बहुत ही fantastic बात है net NPA और gross NPA से आप कोई problem नहीं है अगर आप देखें quarter the quarter जो कि हमने पहले बात करी थी तो उस पर आगर हम देखेंगे तो आपको 1.65% से घटकर यहाँ पर 1.52% का net NPA आपको देखने को मिले रहा और 2.90% आपका gross NPA यह quarter the quarter basis पर 3.13% से घटकर gross NPA जो है वो 2.90% रहे गया है और net NPA quarter the quarter यानि Q2 के comparison Q3 में जो आभी आए 1.65% से घटकर 1.52% यहाँ पर रहे गया है यही सबसे कमाल करने वाली बात किसी banking में अगर आप चले जाओगे तो उसके अंदर जरा साभी net NPA अगर increase हो गया तो इस तो धड़ाम हो जाता है और जरा साभी घटे गया तो यहाँ पर स्टॉक जो है वो स्काय रॉकिट हो जाता है और जब यहाँ पर अगर आप देखें तो 165% से घटकर 1.52% यह एक अच्छी बात है प्रॉबलम क्या हो गई थी प्रॉबलम यह थी कि यहाँ पर लगातार ना दो कौार्टर से NPA बढ़ रहे थे तीसरे यह कौर्टर में अच्छा हुआ कि यह NET NPA घट गया तो यह अभी तक का रिजल्ट जो है वो बड़ा शांदार है लेकिन एक प्रॉबलम है जो कि मैं आपको बात कर रहा हूँ पूरे रिजल्ट अच्छा है बट एक डेंट यहाँ पर पढ़ा है वो पढ़ रहा है यहाँ पर आपका फाइ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर फाइनेंसिंग प्रॉफिट है यहाँ पर बोला जाता है यानि कि आपके टोटल एक्सपेंसर को कट करने के बाद जो भी वसता है तो यहाँ पर फाइनेंसिंग मार्जिन जो है न वो लगातार यह तीसरा कोटर है जब गिरा है year on year basis पर तो अच्छा है 28% से बढ़कर 31% है बढ़ अगर आप देखेंगे एक quarter दर quarter आपका जो है यह तीसरा quarter है जिसके अंदर financing margin percent गरा है तो यह दियान रखेएगा So overall numbers अच्छे हैं numbers अच्छे हैं definitely यहां पर अच्छे हैं अब आप बात करेंगे EPS की तो हमारे पास Q1 का EPS है Q2 का EPS है Q3 का भी EPS आ गया है बट हमारे पास overall यहां पर Q जो सारी March के जो earning per share है वो हमारे पास नहीं है So that हम यहां पर calculate तो नहीं कर पाएंगे लेकिन company बता रही है 3.96 about यहां पर आपका EPS है लेकिन वो मुझे लग रहा है कि इन 3 quarter का जोड़ कर है 4th quarter की तो need है ऐसे हम यहां पर नहीं कर सकते है अगर अगर आप उसे साबसे अगर आप देखें एक average अगर आप दिखा लें मैं मानता हूँ एक का EPS अगर हम रख लें March वाले का तो यहां पर कितना यहां पर बनता है अल्मोस्ट यहां पर 5K अराउंड आपका EPS बन जाता है मैं अराउंड की बात करहा हूँ 5K अराउंड 4.90 से 5K अराउंड यहां पर EPS बनता है ठीक है अगर हम यहां पर 5K अराउंड देखें जो कि 5 या 5 से एक्स्टा हो सकता है यहां 4.90 के अबाउट में कह रहा हूँ तो यहां पर आपका 150 माल लेते हैं ठीक है यहां पर अगर आप देखेंगे तो 30 का यहां पर P-E ratio आपका पहुंच चुका है 30 का P-E ratio आपका पहुंच चुका है तो यह एक अच्छी बात है कि आपका 30 का P-E ratio आपका पहुंच चुका है तो एटेलीस्ट यहां पर जो है आप सेफटी परपस अगर आप देखेंगे तो P-E ratio 46 से 30 का राउंड आपको देखने को मिला है तो यह एक अच्छी बात है जो हमें चाहीए था वैलेशन कमफर्ट वह यहां पर बहुत बहुत जादा तो नहीं लेकिन इस इस्तिती में जब यह स्काइ रॉकिट हो रहा है वैलेशन लगातार स्टेच हो रही है ऐसे में आपका जो एक P-E ratio है वो फिर भी ठीक जगा पर पहुंच चुका है तो यह एक अच्छी बात तो भैया वैलेशन कमफर्ट आता हुँ दिख रहा है इसका मतलब यह है कि अराउंट है यहां पर अगर आप देखें तो कोई बड़ी गिरावट यहां पर अब पॉसिबिल्टी एड़ा की अंदर नहीं लगती है अब एक गिरावट अगर आएगी भी तो वो लिमिटेड गिरावट होगी जो की बजट की वज़े से प्रॉफिट बुकिंग होगी एक बात और जहां पर अभी हम स्टेंड कर रहे हैं ठीक है जहां पर अभी हम स्टेंड कर रहे हैं ऐसा नहीं है कि बहुत कुछ बदल गया है ये भी ध्यान रखियागा बहुत कुछ बदल गया है बजट की वज़े से एक्सपेक्टिशन की वज़े से लेकिन काउंटर जो है अगर यहां से और हाईयर साइड जाएगा तो फिर वही बात आ जाएगी वेलिशन गूंफर्ट य बहुती रेर कंडीशन में आपको देखने को मिलेगा ऐसे नहीं आता हूँ देखेगा वो बहुती रेर कंडीशन में आता हूँ देखेगा जब मारकेट अचानक से तूटा होगा और इस पर प्रेसर Dafür बन रहगा क्योंकि बजचट के बाद यह कांटर पर अतना बहुत अच्छी बात है आपके पास पैसे आ गए ठीक है पॉसिबल यहां से जो है वो दो सो तक कर सफर अभी स्टॉक टै कर ले एंड लास्ट वो इसी लिए क्योंकि नंबर्स अच्छे हैं बजट के लिए पोजिशनिंग बनेगी ही पस थोड़े चीजा में देखकर चलना है यहां पर अराउंड अभी तो हम 80 के अराउंड RSI भी नहीं पहुंच जा है फूर तरीके से एटी 82 के राउंड पहुंच चुका है 82 के आराउंड पहुंच चुका है लेकिन डरने की वही बात नहीं है अगर यहां से 170-180 जाना है सबसे पहले इदरी की तरफ जाना होगा 170-180 के आराउंड तब यहां पर RSI देखेगा बड़ी बात नहीं है कि यह 200 रुपय तक चला जाए या अगर कोई बीच में कोई गिरावट भी आएगी स्टॉक के अंदर पॉसिवल है कि कोई बजट की एक्सपेक्टेशन की वज़े से वो गिरावट जो है वो फिल हो जाए एक दिन अगर गिरावट रहेगी कि कोई तेजी आपको मिलेगी क्योंकि उससे पहले ही उनके बोलने से पहले ही यहाँ पर जो है प्रोफिट बुकिंग जगए जगए देखने को मिलने लगेगी तो इस बात का ध्या रखेगा बाकी ओपन इसकाई है ओपन इसकाई लेकिन कोई भी दिक्कत नहीं है बजट तक बजट तक कोई गिरावट भी अगर आएगे अगर आपने हाईर साइट खरीदी भी लिया इसे श्टोक के अंदर तब भी निकलने की चांसे साबके बहुत ज़ादा हो जाएए तो बजट तक तो कोई दिक्कत नहीं है बजट तक तो ये बहुत ही फ्रेंडली रिटेल फ्रेंडली आप कहा सकते हैं काउंटर रहने वाले बाकी याँपर जो है आप सपोर्ट की बात करेंगे और अराउंड यापर जो है इटी फाइब बोलते थे वो इटी फाइब भाई साब वो इटी फाइब ये गैफ फिल होते हैं मैं आपको बताओ अभी हमें स्टॉक को कबर कर रहे थे पॉली कैब पॉली कैब इंडिया वो जो गिरावट आई थी थी नाइन जीरो जीरो तक 3700 तक गई थी उसके अंदर गैब देखिएगा एक छोटा सा गैब छूटा हुआ था वो गैफ फिल करने के बाद उसके अंदर गिरावट नहीं हो रही है वो एक रेंज में चल रहा है तो ज़एट गैफ फिल होते हैं लेकिन उनका एक टाइमिंग होती है हो सकता है कि एक साल बाद हो दो साल बाद हो कुछ मार्केट कंडिशन से ऐसी बैठ जाएं कि अचानक से आपको डिप देखने मिल जाएं तो वो एक अलग चीज होती है कोई-कोई स्टॉक तुरंती दे देता है तो वो यहाँ पर है लेकिन आप यहाँ पर थोड़ा सा कमफर्ट आ गया थोड़ा सा आया बहुत जादा नहीं आया ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुली सारे चीज़े बुलाद है क्यू थरी से सॉरी बजट से पहले कुछ बुक करते रहना बाई साब तो एड़ दा एंड दे का वेट मत करियेगा बजट का उससे पहले ही अपनी जो है वो रणनती बना के रखियेगा कि मुझे निकलना है थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करना है सो सिंपल है ब्लू स्काई चलने दीजे ब्लू स्काई चलने दीजे जाद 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 गरावट होगी तो 135 तक पॉसिबिल लगती है इस स्टॉक के अंदर बजट हाला कि बस स्टॉब लॉस जरू मेनेज करियेगा बजट से ये मतलब नहीं है हर जगा ठीक है हर जगा ऑपरेटर है हर जगा चलाने वाले है पिएसी उसके अंदर बहुत फेवरेबिल है अब गिने चुने स्टॉक्स हैं तो उनमें ही तेजी हो रही है तो तोड़ा सा साबदानी रखकर भी काम करें तो आप क्या गयाना है स्कूबर के में से समके या और अब दीज में जाओ वीडियो देखने के लिए बहुत दन्माद उस्तो